Good morning students, your civics book lesson 6 Rural Administration. आज हम गाँव की एडमिनिस्ट्रेशन जो होती है, कैसे काम करती है गाँव में, उसके बारे में इस चैप्टर में पढ़ने जा रहे हैं। हमारे यहाँ पर छः लाख से भी ज़्यादा गाँव हैं। उन गाँव में लोगों की पानी की, बिजली की, सड़कों की और बहुत सारी छोटी छोटी ज़रूरतें होती हैं जिसको कि पूरा कर पाना कोई इतना भी आसान काम नहीं होता। और उसके अलावा उसके साथ साथ क्या होता है कि गाँव में क्या होते हैं, ज़मीनों के जो लोगों की ज़मीनें होती हैं खेतों वाली, उनके रिकॉर्ड्स रखना और फिर उनके अगर बीच में आपस में झगड़े हो जाते हैं तो उनको निपटाना भी एक बहुत ही डिफ़िकल्ट टास्क जो है वो होता है। और उसके लिए हमें एक कंप्लीट एडमिनिस्ट्रेशन की ज़रूरत पड़ती है जो कि हमारी ये सारे के सारे काम करती है। गाँव के एक छोटे से झगड़े, जिसको कहो कि ज़मीनी विवाद से हम इस चैप्टर की शुरुआत करने जा रहे हैं। मोहन जो है वो एक किसान है, वो अपनी फैमिली के साथ, उसका एक छोटा सा एग्रीकल्चरल फील्ड है और वो क्या करता है, बहुत सालों से वो कर रहा है। उसके साथ ही रघु का जो है, रघु की ज़मीन है और उसमें क्या है, उसको सेपरेट किया हुआ है आपस में, एक बाउंड्री से उसको सेपरेट कर देते हैं जिसको बंद बोलते हैं। ठीक है, एक सुबह क्या हुआ, मोहन ने ये बात देखी कि रघु जो है उसने अपना बंद जो है थोड़ा शिफ्ट कर दिया है और उससे क्या हो गया कि मोहन की ज़मीन जो है उसने अपने में डालकर अपने में डालकर अपने खेत को बड़ा कर लिया। ठीक है, उससे क्या हुआ, उनका आपस में क्या हो गया, झगड़ा जो था वो हो गया। ठीक है, अब क्या है कि आ, उन्होंने क्या करना शुरू किया, आ, जब आपस में झगड़ा हुआ तो उन्होंने क्या किया कि उन्होंने देखा कि जो मोहन है उसको बहुत गुस्सा आया। उसने देखा कि रघु की फैमिली जो है उनके, लेकिन क्या है कि वो अमीर लोग हैं, उनके बहुत सारे खेत भी हैं और जो उसके अंकल हैं वो गांव के सरपंच भी हैं। अब क्या है, लेकिन फिर भी क्या हुआ, उसने हिम्मत की और उसने रघु के घर जाकर सोचा कि मैं बातचीत करके देखता हूँ कि इन्होंने मेरी ज़मीन जो है क्यों ले ली है। ठीक है, लेकिन क्या हुआ कि जब वो वहाँ गया, उनका आपस में क्या हो गया, बातचीत शुरू हुई और झगड़ा होना शुरू हो गया। और जो मोहन था उसके साथ के लोग जो थे वो आए और उन्होंने रघु के साथ के जो लोग थे उन्होंने आए और उन्होंने क्या कर दिया, आपस उसको पीटना शुरू कर दिया। ठीक है, जैसे ही जो नेबर्स थे उन्होंने सुना कि उस मोहन को जो है पीटा जा रहा है, तो इस वजह से उन्होंने क्या किया, उसको आकर मना किया और उसको किसी न किसी तरीके से बचा लिया। ठीक है, वो बुरी तरह से उसको सिर और हाथों में बहुत सारी चोटें लग गई थी। पहले उसको फर्स्ट एड दी गई और फिर उसके जो दोस्त थे उन्होंने क्या कहा कि हमें कहाँ जाना चाहिए, पुलिस स्टेशन पर जाना चाहिए और वहाँ जाकर हमें एक रिपोर्ट जो है वो फ़ाइल करनी चाहिए कि जो रघु है उसने मोहन के खेत जो है उसका हिस्सा कुछ जो है हथिया लिया है। ठीक है, अब क्या हुआ कि लेकिन उनको इतना ज़्यादा नॉलेज नहीं है, वो इतना ज़्यादा नहीं जानते कि अगर वो वहाँ जाएँगे तो क्या होगा। ठीक है, आ, क्या था कि वो बहुत ज़्यादा डाउट में तो उनको लगा कि आ, हम क्या करेंगे, waste a lot of money and nothing would come out of it. हम बहुत सारा पैसा भी बर्बाद करेंगे और उसमें से निकल कर हमारे सामने कुछ भी नहीं आने वाला। Some people said that Raghu's family would have already contacted the police station. और उसमें से कुछ लोगों ने कहा कि जो रघु की फैमिली है उन्होंने पहले से ही पुलिस स्टेशन में क्या कर लिया है, कॉन्टैक्ट कर लिया है। बहुत सारी डिस्कशंस हुई और उसके बाद फिर भी क्या हुआ कि वो लोग पास के पुलिस स्टेशन पर चले गए। Area of the police station. अब क्या होता है कि आ, उन्होंने कहा कि हमें क्या करना चाहिए, हमें यहाँ ना करके थोड़ा और पैसा लगा के क्या करें हम। उसके दोस्तों ने कहा कि हम जाकर शहर के पुलिस स्टेशन में अपनी डिटेल, अपनी जो आ, केस जो है वो फाइल कर देते हैं कि हमारे साथ ये प्रॉब्लम है। लेकिन फिर मोहन ने उनको एक बात समझाई, क्या होता क्या होता है, it is not a question of money, we can register the case only in this police station because our village comes in its area of the work, explained Mohan. Mohan ने उनको बताया कि ये पैसे की बात नहीं है, पैसे का इसमें कोई मामला नहीं है, हम क्या कर सकते हैं, सिर्फ इसी पुलिस स्टेशन में अपना केस जो है रजिस्टर कर सकते हैं क्योंकि हमारा गांव जो है सिर्फ इसी पुलिस स्टेशन के एरिया के अंडर आता है। जो भी पुलिस स्टेशन होता है उनका एरिया जो होता है वो फिक्स होता है और क्या होता है, उसी एरिया में जाकर हम अपनी रिपोर्ट कर सकते हैं और जब केस फाइल हो सकता है तो उसी पुलिस स्टेशन से पुलिस जो है वो इन्वेस्टिगेशन के लिए उस एरिया में आ सकती है। ठीक है, the work at the police station. अब पुलिस स्टेशन में क्या काम होता है कि जब वो पुलिस स्टेशन पर पहुँचे तो वहाँ पर कौन होता है, S H O, station house officer होता है। ठीक है, वो वहाँ पर पहुँचे और उन्होंने जाकर सारी की सारी घटना जो थी वो उसको बता दी। लेकिन एसएचओ ने बहुत रूडली उनके साथ बात की और उन्होंने, उसने कहा कि मैं तुम्हारी कंप्लेंट जो है वो नहीं लूँगा, इतनी छोटी मोटी कंप्लेंट्स को इन्वेस्टिगेट करने के लिए मेरे पास टाइम नहीं है। ठीक है, और क्या हुआ कि मोहन जो था उसने अपनी जो चोटें लगी हुई थी वो उस एसएचओ को दिखाई, लेकिन तब भी उसने विश्वास नहीं किया। अब मोहन जो था, Mohan was puzzled and did not know what to do. Mohan जो था वो पजल हो गया, अब उसको समझ नहीं आ रही थी कि मैं क्या करूं। He was not sure why his complaint was not being recorded. अब क्या था कि उसको समझ नहीं आई कि उसकी कंप्लेंट जो है क्यों नहीं रिकॉर्ड की जा रही, क्यों नहीं लिखी जा रही। फिर क्या हुआ, जो उसके नेबर्स थे वो वहाँ पर गए, उन्होंने कहीं ना कहीं उस एसएचओ पर उनकी बातों का प्रेशर बना और फिर उसने कहा कि आप अपनी कंप्लेंट जो है उसको लिख दो और जो मेरा जो मेरे यहाँ पे पुलिस के लोग हैं, वो आपके जो मेरा कांस्टेबल है, वो अगले दिन आपके यहाँ पर इस इंसिडेंट को इन्वेस्टिगेट करने के लिए आ जाएगा। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा मेंटेनेंस ऑफ लैंड रिकॉर्ड्स। ठीक है, अब हमने देखा कि मोहन और रघु का आपस में झगड़ा हुआ। झगड़ा हो रहा है किस लिए? क्योंकि ज़मीन का जो हिस्सा है कुछ ना कुछ आपस में शिफ्टिंग हो गई है। ठीक है, इस वजह से उनका अब क्या होता है कि इसके लिए क्या ज़रूरी है कि लैंड रिकॉर्ड जो है वो रखे जाने गाँव में बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। Measuring land and keeping land records is the main work of the patwari. अब क्या होता है, पटवारी होता है गाँव में एक, और उसका क्या काम होता है कि वो जितने भी लैंड के रिकॉर्ड्स होते हैं उनके मेजरमेंट्स करता है और फिर उनके रिकॉर्ड्स जो अपने पास रखता है। The Patwari is known by different names in the different states. In some villages, such officers are called Lekhpal. In other offices, in others, Kanungo or the Karamchari और विलेज ऑफिसर एटसेट्रा। ठीक है, ये पटवारी होता है, इसको अलग अलग नामों से जाना जाता है। और हर पटवारी जो होता है वो किस चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, बहुत सारे गाँव के लिए वो जिम्मेवार होता है। The patwari maintains and updates the records of the village. Patwari क्या करता है, रिकॉर्ड्स जो होते हैं उनको रखता है और उनको हमेशा अपडेट रखता है। The patwari usually has has ways of measuring agriculture fields. जो पटवारी होता है वो ज़्यादातर क्या करता है, उसके पास उन्होंने अलग अलग तरीके बनाए होते हैं एग्रीकल्चर फील्ड को मेज़र करने के लिए। कई बार क्या होता है, वो एक लॉन्ग चेन जो होती है उसको यूज़ करते हैं और उससे मेज़र कर लेते हैं और फिर उसका रिकॉर्ड जो है वो अपने पास रख लेते हैं। ठीक है, और क्या करता है, the patwari is responsible for organising the collection of land land revenue from the farmers and providing information to the government about the crops grown in this area. Patwari जो होता है वो क्या करता है, टैक्स कलेक्शन, रेवेन्यू क्या होता है, टैक्स कलेक्शन, टैक्स कलेक्शन का काम करता है, किसानों से लेता है और क्या करता है उसके रिकॉर्ड बनाता है और फिर वो गवर्नमेंट तक पहुंचाता है कि, कि कौन सी क्रॉप ग्रो की गई और उसके ऊपर उसने कितना टैक्स जो है उसको कलेक्ट किया गया। This is done from the records that are kept and that this is why it's important for the patwari to regularly update these. उसने कहा क्योंकि उसने हमेशा क्या करना है, सरकार को जवाब देना कि कितने कितने कितनी रेवेन्यू जो है टैक्स उसने इकट्ठा किया, इस वजह से वो अपडेट रहता है, हमेशा रिकॉर्ड्स जो होता है वो साथ साथ लेता है। Farmers may change the crops grown on their fields और someone may dig a well somewhere and keeping records And keeping track of all this is the work of the revenue department of the government. ठीक है, इस अभी क्या है कि कोई किसान जो होता है वो अपनी क्रॉप जो है वो चेंज कर सकता है, अपने खेतों में फसल जो है वो बदल सकता है कि दूसरी क्रॉप ग्रो करेगा। उसके अलावा कोई क्या कर लेता है, अपने वहाँ कुआँ खोद लेता है। तो ये सारा का सारा जो रिकॉर्ड रखना है ये कौन रखता है, रेवेन्यू डिपार्टमेंट, टैक्स डिपार्टमेंट जो होता है वो अपने पास रखता है। Senior people in this department supervise the patwaris work. इस डिपार्टमेंट के जो हाई पोस्ट पीपल होते हैं जो वो क्या करते हैं, पटवारी के कामों का लेखा जोखा रखते हैं। For managing matters relating to land these these districts are further sub divided. ठीक है, इसको काम करने के लिए क्या कर दिया गया, इन डिस्ट्रिक्ट्स को क्या किया गया, सब डिवाइड और आगे छोटे छोटे हिस्सों में बांट दिया गया है। These sub divisions of a district are known by different names such as tehsil, taluka etcetera. At the head is the district collector and under her are the revenue officers also known as the tehsildars. ठीक है, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर होता है हेड और उसके नीचे जो होते हैं रेवेन्यू ऑफिसर जो होते हैं उनको क्या बोलते हैं, तहसीलदार। They have to hear disputes. उनका, उनके पास और कौन सा काम होता है कि वो अगर आपस में कोई झगड़े हो जाते हैं लोगों के तो वो क्या करते हैं, उनके, उनकी प्रॉब्लम्स को सुनते हैं। They have to hear disputes. They also supervise the work of patwaris and ensure that the records are properly kept and land revenue is recorded, sorry collected. ठीक है, अब क्या करता है, uh, वो क्या करते हैं, डिस्प्यूट सुनते हैं। उसके बाद पटवारी जो होता है उसके काम को सुपरवाइज करते हैं कि क्या पटवारी ने जो रिकॉर्ड्स रखे हुए हैं वो प्रॉपर रखे भी गए हैं, रेवेन्यू जो कलेक्ट किया जा रहा है क्या वो सही तरीके से कलेक्ट किया भी जा रहा है या नहीं किया जा रहा है। They make sure that the farmers can easily obtain a copy of their record. ठीक है, और वो ये श्योर करते हैं कि फार्मर्स जो हैं अपने उस रिकॉर्ड की कॉपी जो है वो ले सकते हैं और अपने पास रख सकते हैं। ऐसे ही क्या है कि ये देखिए एक डॉटर की विश है, डॉटर क्या चाहती है, वो कहती है कि जो ये खेत था, ये ज़मीन थी, मेरे पिता को उनके पिता से मिली है और वो मेरे पिता जो हैं वो अब आगे क्या करेंगे, मेरे भाई के लिए चल छोड़ जाएँगे। लेकिन वो जो बेटी है वो कहती है कि मेरा और मेरी माँ का क्या, क्या मेरी माँ और मेरे लिए इनमें से क्या कुछ भी नहीं है, ये सारा का सारा जो है क्या ये मेरे पिता के लिए है, ठीक है। लेकिन क्या है कि मेरे को क्या चाहिए, उसने कहा मुझे ये दहेज और कुछ भी नहीं चाहिए, मैं सिर्फ अपना स्थान जानना चाहती हूँ कि एक बेटी जो है उसका स्थान इस समाज में क्या होना चाहिए। इसको क्लियर करने के लिए एक नया कानून जो था वो पास किया गया, new law Hindu succession amendment act 2005 में पास किया गया था। इसमें क्या किया गया था कि जो प्रॉपर्टी होगी, ठीक है, पहले क्या होता था कि पिता की मृत्यु के बाद उसकी सारी की सारी प्रॉपर्टी जो होती, उसके जितने भी बेटे होते थे उनको बराबर भागों में बांट दी जाती थी। लेकिन क्या हुआ कि 2005 का जो ये हिंदू सक्सेशन एक्ट था, इसमें अमेंडमेंट की गई, इसमें चेंजेस की गई और क्या कहा गया कि सन्स के साथ साथ जो डॉटर्स हैं उनको भी क्या होगा कि इक्वल शेयर जो है वो दिया जाएगा। The same law will apply to all states and the union territories of the country. ये जो सेम सभी स्टेट्स इंडिया की या फिर जितने भी यूनियन टेरिटरीज हैं सबके लिए ये कानून जो है वो सेम तरीके से फॉलो किया जाएगा। The law will benefit a large number of women. For example, Sudha is the eldest daughter of an agricultural family. उसने कहा कि ये बेनिफिट जो है वह सभी औरतों को दिया जाएगा। इसमें एक एग्जाम्पल लिया गया, एक सुधा है, वो अपने घर में सबसे बड़ी बेटी है, एग्रीकल्चरल फैमिली है, ठीक है, वो पास के ही गांव में उसकी शादी हुई है और उसके पिता की क्या है, मृत्यु हो चुकी है। अब सुधा क्या करती है, कभी-कभी अपने माँ के साथ खेत में हाथ बटाने के लिए आ जाती है। Her mother has asked the patwari to transfer the land and enter her name along with the names of all the children in his record. ठीक है, अब माँ जो है क्या चाहती है कि उसके सभी बच्चों के साथ साथ उसका नाम भी उस रिकॉर्ड के अंदर डाल दिया जाए। Sudha's mother confidently organizes the farming with the help of the younger brother and sister. Similarly, Sudha also lives with the assurance that if she ever has a problem, she can always depend upon her share of the land. ठीक है, अब सुधा क्या है, उसको पता है कि वो अपनी माँ के साथ हेल्प भी कर रही है और कल को अगर ज़रूरत पड़ेगी, अगर उसको किसी तरीके की भी ज़रूरत होगी तो इस ज़मीन में उसका भी हिस्सा जो है वो शामिल है। तो इस तरीके से हमारे समाज जो है उसमें बेटियों को भी बराबरी का स्थान दिया जाने की एक कोशिश की गई। वुमेन एम्पावरमेंट की ओर सरकार की ओर से ये कदम जो था ये उठाया गया।